हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। और इस video पे मैं आज आप लोगों को क्लास इलेवेंथ का जो आपका political science है, इसका मैं आपका सिलेबस बताने वाला हूँ, जो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, class11th का जो term1 का एग्ज़ाम होने वाला है, इसके लिए क्या सिलेबस पढ़ना चाहिए मैं यहाँ पर बताऊँगा। ठीक है, और देखिए आप लोग ऐसे तो jac Board ने आपका इसका ऑफिशियल सिलेबस जारी नहीं किया गया है, और ये मैं मेरे अनुसार बताऊंगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं आपका मॉडल पेपर और जो है आप लोग का 2022 में जिस प्रकार से term1 का एग्ज़ाम हुआ उसमें किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा था, हर एक चीज़ को देख करके ही मैं ये सिलेबस बता रहा हूँ। ठीक है, तो आप अगर अच्छे तरीके से ये पढ़ लेते हैं तो अच्छा नंबर आपका भी आएगा। ठीक है, आपको ये मैं पहले तो बता ही दे रहा हूँ कि ये ऑफिशियल देखिए नहीं है। ठीक है, और जैसा कि मैंने बोला मॉडल पेपर जो है और आप लोग का 2022 में जो term1 का एग्ज़ाम हुआ था उसको देख करके मैं ये सिलेबस आपको बता रहा हूँ। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को और हर एक चीज़ को अच्छे तरीके से और इजी तरीके से यहाँ पर सिलेबस को देख लेते हैं, जो कि आपका ऑफिशियल नहीं है। फिर से मैं कह दे रहा हूँ, ये है क्लास 11वीं का सिलेबस, जो कि मैं यहाँ पर आपको एक एक करके बताऊंगा political science यानी कि राजनीतिक विज्ञान का। क्लियर? तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं क्या क्या पढ़ना है नहीं पढ़ना है। ठीक है, तो देख लीजिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड, political science राजनीतिक विज्ञान, इसका मैं आपको यहाँ पर अच्छे तरीके से term1 का सिलेबस बताने वाला हूँ। ठीक है, जो आप लोगों के जो term1 का एग्ज़ाम होगा इसके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए किसी भी एग्ज़ाम में, चाहे आप इलेवेंथ में हो या फिर किसी भी क्लास में, देखिए किसी भी क्लास में सिलेबस अगर नहीं पता होगा तो आप लोग पढ़ाई में अच्छे तरीके से नहीं कर पाएंगे। ठीक है, और मैं political science का बहुत अच्छे तरीके से तैयारी भी कराऊंगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। तो सबसे पहले आप लोग सिलेबस को देख लीजिए। ठीक है, तो देख लीजिए सिलेबस क्या है। तो दोस्तों आपको क्या क्या पढ़ना होगा term1 में, तो देखिए आपका चैप्टर है संविधान और संविधान क्यों और कैसे, ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी चैप्टर को पढ़ना होगा। उसके बाद आगे देखिए, आगे आपका है भारतीय संविधान में अधिकार, ये भी पढ़ना होगा। उसके बाद आगे देखिए, आगे आपका है चुनाव और प्रतिनिधित्व, उसके बाद कार्यपालिका, विधायिका, उसके बाद आगे देखिए आगे आपका है क्या 6 नंबर में न्यायपालिका। ये सब जानना जरूरी है, सब बेसिक चीज़ है, इसे भी जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इससे घुमा करके क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछ लिया जाता है। ठीक है, उसके बाद अगला, अगला देखिए, अगला चैप्टर आपका क्या है स्थानीय शासन, इसे भी पढ़ना है। उसके बाद आगे देख लीजिए, आगे आपका क्या है जो कि आपका लास्ट चैप्टर है 8 नंबर में क्या है कि संविधान एक जीवंत दस्तावेज है। ठीक है, और ये भी दोस्तों ये जो 8 नंबर चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे तो बहुत सारा क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में बनते हैं फ्रेंड। तो इसी चैप्टर को अच्छे तरीके से पढ़िएगा, इसी चैप्टर को नहीं बोल रहे हैं, हर एक चैप्टर को अच्छे तरीके से पढ़िएगा और इससे बहुत सारा क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछा भी जाता है। ठीक है, तो I hope आप लोग को टर्म वन के सिलेबस को अच्छे तरीके से देख लिए होंगे। अगर आप लोग इसको स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो आप लोग ले सकते हैं फ्रेंड, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो political science का, ठीक है। इसका सिलेबस को आप लोग स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं। अगर चाहें तो ये जो सिलेबस इसे मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, ठीक है, आप लोग वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। और मैं पहले ही बोल रहा हूँ कि ये जो सिलेबस है मैंने आपका 2022 का, ठीक है दोस्तों, 2022 का दोस्तों जो टर्म वन का एग्जाम हुआ था उसको देखा, मॉडल वगैरह जितना भी वगैरह चीज़ निकाला है jac Board से, हर एक चीज़ को देख करके मैं ये सिलेबस आपको बनाकर बताया हूँ, ठीक है। अगर इन चैप्टर को पढ़ लेते हैं तो और भी अच्छे तरीके से आप लोग का रिजल्ट बनेगा। और दोस्तों जैसे कि आप लोग का जब आप लोग का मॉडल पेपर जारी होगा तो उसमें भी हम लोग देख लेंगे किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा है। अगर इन चैप्टर से पूछा है तो बहुत ही अच्छा है, और इन चैप्टर से तो रह गई, मैं क्लियर पहले कर देता हूँ। ये जो मैंने जो जो चैप्टर बताया यहाँ पर, ठीक है, मैं यहाँ पर आठ चैप्टर बताया हूँ, ठीक है, और आठ चैप्टर तो रहेंगे ही, ये तो बात क्लियर है, ठीक है, ये सब रहेंगे। और अब मैं जो बता रहा हूँ यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि दोस्तों जो आपका मॉडल पेपर आएगा 2023 में, मतलब कि टर्म वन और टर्म वन के लिए, ठीक है, तो वहाँ पर हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा है। अगर दोस्तों और एक दो चैप्टर बढ़ा दिया गया तो मैं और एक video बना के आपको बता दूंगा। अभी आप लोग फिलहाल इस जितना भी मैंने यहाँ पर चैप्टर बताया इस चैप्टर से आप लोग तैयारी कर सकते हैं। और आगे मैं political science का और भी अच्छे तरीके से तैयारी कराऊंगा। और आप लोग कमेंट करना है कि किस प्रकार से मतलब कि video मतलब किस सब्जेक्ट का दूँ, जल्दी से जल्दी कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले video पे, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।